जब भूख से लड़ने के लिए यहाँ खेतों में किसान खड़ा है, हमें सुरक्षित रखने के लिए हर चौराहे पर एक जवान खड़ा है। इस महामारी से भी लड़ने की हिम्मत आ जाती है हमें, क्योंकि अस्पतालों में भारत का भगवान खड़ा है। कितनी ही आई विपत्तियाँ और धराशायी हो गईं, क्योंकि सीना तान कर हमारा हिंदुस्तान खड़ा है। कोरोना वायरस की इस विषम परिस्थिति में भी जो अपनी जान की परवाह करे बिना देश और समाज की सेवा में तत्पर लगे हैं, उन सभी योद्धाओं को news DNN की तरफ से शत शत नमन। वो देश भला कैसे पराजित हो सकता है जिसके पास ऐसे कर्म योद्धा हों। और इन्हीं योद्धाओं के जज्बे को सलाम करने अपने संदेश लेकर आ रहे हैं हमारी कुछ विशेष हस्तियां। तो आइए मिलते हैं टीवी और फिल्म्स के जाने माने एक्टर श्री मुकुल नाग जी से।
नमस्कार, मेरा नाम मुकुल नाग है और मैं एक अभिनेता हूं। आज मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं ये कहने के लिए कि आज जो देश का माहौल चल रहा है कोरोना वायरस और कोविड नाइन्टीन के तहत पूरा भारतवर्ष लॉकडाउन है। आज हमारी एक जिम्मेदारी बनती है कि आज हमारे जो बहादुर प्रशासन, बहादुर पुलिस, बहादुर डॉक्टर, बहादुर सफाई कर्मचारी और हमारी जरूरत का सामान इस लॉकडाउन के समय पहुंचा रहे हैं, अपनी जान की परवाह ना करते हुए, हमें तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। जो हमारी सुरक्षा के लिए हम बचे रहें उसके लिए अथक प्रयास कर रहे हैं। इस यज्ञ में हमें उनकी मदद करनी चाहिए। अब प्रश्न ये उठता है कि हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं? तो उसका हल है कि हम अपने घर में रहें, घर से बाहर बिल्कुल ना निकलें। इस तरह से हम उनकी मदद कर सकते हैं। ये हमारी सच्ची मदद होगी।
आप, हम सब लोग घर में बैठे रहें, तब ये देश सुरक्षित रहेगा। हम सुरक्षित रहेंगे, दूसरों को सुरक्षित रखेंगे और इस देश को सुरक्षित रखेंगे। सलाम है उन बहादुरों का जो हमारे लिए लड़ रहे हैं। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भारत। नमस्कार।
Subscribe to our YouTube channel News DNN by clicking the bell icon. Don't forget to like, comment and share.